Royal Enfield, एक ऐसी bike manufacturer company, जिसने हमेशा सही Lord Mid section में अपनी dominance बना कर रखी है, अब चाहे वो classic हो, bullet हो या standard हो, और या Royal Enfield की 650 twins, वो हमेशा सही हम Indians के मन को भात ही रही है, और दोस्तो 350 segment में Royal Enfield ही एक ऐसा bike manufacturer था, जो अपनी bike को market में उतारता था, और कोई भी rival ना होने के वैसे, थी, but yes, Royal Enfield का जो market था, वो बहुत बढ़ा था, बट दोस्तो होता क्या है, कि Honda launch करता है, 350 segment में अपनी bikes, जिनका नाम होता है, Highness और CBRS, राइट, जैसे वो market में आती है, पूरा market disrupt कर देती है, बहुत सारे जो customer है, वो Honda की तरफ जाते हैं, जैसे कि आप जानते हो कि Honda जो है इस engine को ही चलाने में आता था, जो उसका sound था, उसकी टकर कोई भी ने ले पाता था, और दोस्तो होंडा ने जैसी हाइनेस और RS 350 को launch करा, काफी सारा market उसने capture करा, और बहुत सारे लोगों ने ये bike करी दी, और दोस्तो अब लोगों के पास काफी सारे options थे, Royal Enfield की bike के अलाव होगे तो आपको ये bike बिल्कुल सेम सेम दिखेगी, हाइनस को पहले Royal Enfield की 350 सेग्मेंट से compare किया जाता था, पर दोस्तो उसमें थोड़े से difference थे, लेकिन अगर आप देखोगे, अब तो split seat मिल जाती है, जैसे के आपको classic में मिलती है, same आपको shockers मिल जाते है, shock covers वाले and दोस्तो अगर हम Royal Enfield की बात करें, तो भाई इसके साथ आता एक बड़ा सा service network, and अगर हम CP 350 की बात करें दोस्तो तो यही मिलती है, Honda के कुछ ही showroom में, Honda Big Win और वो और उसके availability काफी कम है इंडिया में, बट दोस्तो उसके साथ आपको मिलता है, better refined engine, जो क्लासिक से थोड़ा सा better है, अगर हम price की बात करें, तो price में भी वो कम है, तो आज बात करेंगे सारी चीजे के बारे में, और आपको एक side by side comparison देंगे, वेल दोस्तो अगर हम price की बात कर लेना, तो यहाँ पर Honda जीत जाता है, क्योंकि यार engine सेम है, लेकिन अगर Honda के हम Dual X Pro model की बात करें, जो कि सबसे और दोस्तों, आप दोनों ही bike को देख सकते हो, एक ही segment की bike है, एक ही जैसी लगती है, और दोस्तों, दोनों में ही आपको मिल जाता है customization का option, तो आप Ari की website पे भी customize कर सकते हो, और Honda की website पे भी customize कर सकते हो, तो दोस्तों, करते हैं side by side comparison, तो बात करते हैं सबसे पहले engine की, और द तो दोस्तों, start करते हैं video के, हम बात करते हैं bike के heart के बारे में, जो क्यों होता है engine, और दोनों को compare करते है कि किसमें आपको कितनी power मिलती है, तो दोस्तों, अगर हम classic की बात करें तो इसके साथ आपको मिलता है 349.34cc का engine, और अगर मैं Honda की बात करें तो आपको मिलता है 348.36cc का engine, तो यहां अगर आप देखो के तो CC में Royal Enfield slightly better है, लेकिन अगर हम torque की बात करें दोस्तों, तो torque आपको Honda में ज्यादा मिलता है, Honda में आपको मिलता है 29.4 Nm का torque at 3000 rpm और अगर मैं classic की बात करूँ तो आपको मिलता है 27 Nm का torque 4000 rpm तो आप देख सकते हो, Honda में जो है torque ज्यादा ह वो भी कम rpm और classic में है, यह थोड़ा सा कम है, दोस्तों, दोनों के साथ ही 4-stroke air cool engine आते हैं, और अगर मैं classic की बात करूँ, तो classic जो power produce करते है 20.21 PS की power, अगर मैं Honda की बात करूँ, तो यह produce करते है 21.07 PS की power, तो दोस्तों, अगर आप देखोगे, तो CC जो है, Royal Enfield की ज्यादा है one point से, बट अगर power और talk की बात करो, तो आपको CB 350 में ज्यादा मिलती है, अगर मैं दोनों के top model की बात करूँ, तो यह price में difference है, और classic थोड़ी सी expensive है, तो अगर हम fuel capacity की बात करते है, Royal Enfield की bike में आपको मिल जाता है 13-liter का tank, और अगर मैं CB 350 की बात करूँ, तो आपको मिल जात अगर मैं price की बात करूँ तो यार, दोनों ही bikes में आपको different models मिल जाते हैं, जिनके prices बहुत कम भी है, बहुत ज्यादा भी है, classic में भी ऐसे कई model आते हैं, जिनकी price बहुत कम है, अगर मैं Honda की बात करूँ, तो डीलेक्स जो है, उसका variant, लोर variant है, उसका price भी काफी कम है, तो आ अगर हम Honda के टाय arkadaşlar की बात करें, तो front में आपको मिलता है, 100 x 90 का टायर जो की आता है 19 इंच के alloy के साथ, अगर हम रेयर की बात करें, तो बहुत बहुत करें, 130 x 70 सेगमेन के टायर के साथ, जो के है 18 इंच का alloy साथ, दोस्तों अगर हम एगको Kayla बहुत करें, तो classic में आपको front मे जाता है 18 इंच का अगर हम टायर सेक्षिन की बात करें रेर की तो यार अफकॉस आपको स्लाइटली वाइडर टायर मिल जाता है जो कि आपको आता है वन थर्टी सेग्मेंट का एन उसी के साथ से दोस्तों अगर हम हैडलाइट की बात करें तो सीवी थी फिफिफ्टी में डी भी करवा सकते हो इसी के साथ दोस्तों अगर आप देखो के तो दोनों में स्पिट स्लीट का ऑप्शन मिलता है और अगर में इंजन रिफाइनमेंट की बात करें तो अफकॉस यह बात है दोस्तों जो होंडा का इंजन है थोड़ा ज्यादा रिफाइन फील होता है फीली चेक भी हाँ भी थोड़ा बहुत थो हो ना चाहिए है तो येस प्रॉलि इस बेटर अगर आपको बिल्कुल ही डिफाइन बाइक चेह है एक बस आवाज आय। ऑटर में चेले सी Honda's engine is better, so दोस्तो आप बात कर लेते हैं, फीचर्स की कि दोनों में से किस बाइक में आपको जादा फीचर्स मिलते हैं, दोस्तो जैसे कि आप जानते हो, classic में आपको मिलता है, dual channel, ABS, अगर हम instrument cluster के बात करें, semi-digital आपको instrument cluster मिल जाता है, जिसमें आपको देखता है, auto, trip meter, fuel meter, आप चाहो तो turn by turn navigation विसमें लगा सकते हो, as an accessory, अगर दोस्तो हम Honda की बात करें, तो Honda में आपको काफी सारे नई features देखने के लिए मिल जाते हैं, जो कि CB350 में आते हैं, यहां पर आपक इसके meter console की, तो same दोस्तो आपको semi-digital meter मिल जाता है, लेकिन यहां पर थोड़े से जो है features, ज्यादा मिल जाते हैं आपको, यहां पर दोस्तो काफी सारे आपको notification दिख जाते हैं, कि आपकी bike का stand लगा है या नहीं लगा है, आपकी bike ego में चल रिया, ABS on है या नहीं है, दोस्त इस segment की bike में, यह दोनों bike ही dominant करते हैं दोस्तों, इंजन दोनों ही bikeों में बहुत बढ़िया है, आपको कभी भी ऐसा फील नहीं हो कि भाईयाद बहुत है, city ride purpose से, job के purpose से, या फिर heavy ride की वज़र से, या फिर travel की या से, आप यह दोनों बाइकों को ले सकते हो, बढ़े ही प् इंडिया में, आपको आइड साइड में, आपको आइड साइड में, और सर्विस भी काफी इच्छे से, अवेलेबल हो जाएगी, लेकिन दोस्तों, अगर हम हॉंडा की बाइत करें, तो CB 350 हाइनेस पर जो ऐसी bike है, वो सिर्फ आपको हॉंडा बिग विंग में अवेलेबल ह जो इनकी संक्या है, इनके शोरूम के नंबर है, बहुत बहुत कम है, और इनकी सर्विस भी वही होती है, तो दोस्तों तर आप इंडिया में, एक ऐसे इलाके पे हो, जो की काफी डिवेलप नहीं है, और वहां पर मार्केट साइज इतना नहीं है, तो शायद आप इस bike को प बात करें CB 350 की तो यार यह सिर्फ होंडा बिग विंग के शोरूंस में और वहीं पर सर्विस होईगी जिनकी अवेलिबिल्टी काफी कम है तो यहां पर रॉयल इंड फिल्ट है वो क्लेरली विनर बनता है और भाई अफकॉस काफी टाइम से आरा है तो यहार लोगों के मन में विश्वास है जो ट्रस्ट है वो रॉयल इंड फिल्ट के प्रतीच जादा है अगर दोस्तों में हॉंडा की बात करो तो हॉंडा का जो नहीं है वह काफी रिफाइन है कम सीथी होने के बाद भी जो पावर है जो टॉर्क है दोस्तों आपको हॉंडा में ज्यादा मिलता है बहुत ही स्मूथ है रिलाइवल्टी इश्यू बहुत ही कम आते हैं मतलब ऐसा बहुत ही कम होगा कि आप इस बाइक को कहीं ले के जारो यह बंद पड़ जाती है तो दोस्तों उसमें जैपनिस कोई जवाब नहीं है बट यस रॉल इन फिल्ट है वो भी कम है और आपको आपको हॉंडा की बाइक में मिलते हैं दोस्तों अगर आप दोनों को सामने खडी करके देखोगे तो यार अफकोस रोयल इंट फिल्ट की जो क्लासिक है वो ज्यादा बलकी लगती है ज्यादा बड़ी लगती है अगर मैं हॉंडा की बात करते है आद देखो बोलना नहीं यार यहां बड़ी लगती है जो यार जादा प्रीमियम लगती है जो कि दोस्तों उसमें जो है च्रोम का जो है काफी ज्यादा यूस करा गया है जो उसके मॉडल है और यह अगर हम बात कर एक लांसिक भी तो उसके अगर मैं टॉप वेरिंट की बात तो फकॉस मैं बहुत स फील से थोड़ी सी बैटर है सुदूस्त अब बात करते है एक्जॉस नोट की तो यार एक्जॉस नोट अफकोस फी बात है जो बुलट गशॉस्त ता दोस्तों अमेशा से ही लोगों पसंद आता है लेकिन अब जो है अब इन बाइक में जे सीरी इस का इंजन आता है तो व वीडियो नोने वाइक का साइड वा साइड कंपारिजन का आई होप यह वीडियो इंफरमीटिव राओ अगर यह वीडियो इंफरमीटिव राओ तो प्लीस चैनल को सब्सक्राइब करियेगा क्यों कि उसे मिलती है मोडिवेशन ऐस यह वीडियो जबनाने के लिए अन्म आप देमिलते है कि यह वीडियो में तिल देन टेकर बाइब बाइब एंद सी यू